आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।
तीन भुवन में सार बीत राग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिवकार नमः त्रियोग संभारी के। बोले देवादिदेव श्री चंद्र प्रभु भगवान की जय। बोले देवादिदेव श्री पार्श्वनाथ भगवान की जय। बोले आचार्य चार्य चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की जय। बोले आचार्य रत्न एक सौ आठ श्री अजित सागर जी महाराज की जय। गुरुवर आचार्य कल्प एक सौ आठ श्री सन्मति सागर जी महाराज की जय। बोले जैन धर्म की जय। दौलत राम जी ने इस छह ढाला के अंदर आत्मा के तीन भेद कहे, बहिरात्मा, अंतरात्मा और परमात्मा। आत्मा के तीन भेद अनादिकाल से हैं, कोई नए नहीं हैं, लेकिन फिर भी उनने अपनी छह ढाला के गुंथन में आत्मा के तीन भेदों को गूंथकर बहुत ही सुंदर विवेचन उन्होंने किया। उन्होंने कहा बहिरात्मा, क्या कहा? बहिरात्मा। बहिर माने बाहर, बाहर को ही आत्मा जाने, उसका नाम है बहिरात्मा। बाहर माने मैं और मेरा, ये दो चीज जो संसार के अंदर है, वही एक अहंकार और वही एक ममकार है। मैं मेरा ये संसार है, मैं क्या चीज है और मेरा क्या चीज है, यह आपको सोचना होगा। जब तक मैं और मेरा रहेगा तब तक बहिरात्मा कभी दूर हो सकता नहीं है। उन्होंने लिखा, मैं सुखी दुखी मैं रंक राव, मेरे धन गर क्रोधन प्रभाव, मेरे सुततीय में सबल दीन, मैं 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 दीन हूँ, निर्बल हूँ, सुखी हूँ, दुखी हूँ, ये सारी चीज़ें क्या चीज़ है? संसार के अंदर मेरा है और मैं हूँ। मैं सुखी दुखी, मैं रंक राव, मैं ही राजा हूँ, मैं ही रंक हूँ, मैं ही सुखी हूँ, मैं ही दुखी हूँ, मैं ही इस संसार के अंदर अपना परिकर परिवार बसाया है। लेकिन आप सोचिए, अगर मेरे ही करने से सब कुछ होता तो आज ये संसार कभी दुखी हो ही नहीं सकता। मैं नहीं, ये मेरा अहंकार बोलता है। मैं बड़ा हूँ, मैं छोटा हूँ, किसने दिखाया? आप सोचते हो धन वैभव से आप बड़े हो कि जिसके पास धन नहीं है वो हमसे बहुत नीचा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम ये सोचें कि पहाड़ के ऊपर चढ़ करके अगर मानव नीचे देखता है तो वो सोचता है जितने मानव हैं वे सब मेरे से बहुत छोटे हैं, मैं सबसे बड़ा हूँ। परंतु ये कभी नहीं सोचता कि मैं जैसे बड़ा पर्वत पे खड़ा हूँ, ऐसे नीचे वाले अगर मुझे देखेंगे तो मैं भी उन्हें छोटा ही दिखाई दूंगा, मैं बड़ा नहीं दिख सकता। इसी प्रकार धन वैभव संसार के अंदर मानव को बड़ा नहीं कर सकता। बड़ा किससे होता है? जब तक हमें भेद ज्ञान विज्ञान प्राप्त नहीं होता तब तक ये बड़ा कह लेने का अधिकारी नहीं होता है। संसार में सभी बराबर होते हैं, लेकिन फिर भी ये सोचता रहता है मेरा प्रभाव है इस संसार के अंदर, मैं जहाँ कहूँगा वहीं एक पत्थर लगेगा और मैं जहाँ कहूँगा वहीं एक पत्ता उठेगा। लेकिन कितने दिन, कितने दिन होगा ये? ये जब तक खुरपा और जादी संसार है ये तो। आज तुम्हें वैभव दिखाई देता है, कल खुरपा और पावड़ा लेकर के संसार के अंदर बहुत सारे जीव ऐसे हैं जो आज करोड़पति दिखते हैं और कल रोडपति बन जाते हैं, और आज रोडपति दिखते हैं वो कल करोड़पति बनते हैं। इससे क्या होता है? इससे मान और अहंकार स्वभाव अपने आप सोचने में आता है कि मैं कितने दिन क्या था और आज मेरी दशा क्या हो गई है। बड़े बड़े राजाओं की बहुत सारी कथाएं आपको मिलेगी कि राजा ही बड़े बड़े रंक होते हैं। आप सोचिए, कोटिभट्ट श्रीपाल को देखिए आप, पिता के राज में बहुत सारा वैभव प्राप्त होता है और जब स्वयं राजा बनता है तो क्या होता है? शरीर में कोढ़ उत्पन्न होता है, जंगलों के अंदर रहना पड़ता है और सोचता रहता है कि मेरा जीवन ये क्या हो गया। आप सोचिए, चक्रवर्ती होता है, छह खंड का राज करता है, या चौदह निधियां और नौ नर रत्न होते हैं उसके पास, और इतने देव उनकी एक एक निधि की एक एक रत्नों की एक एक हजार देव सेवा करता है।
तेईस हजार देव तो उनके चरणों में किंकर बन के बैठे रहते हैं। लेकिन जिस दिन चक्रवर्ती दीक्षा लेता है या घर छोड़ करके बैरागी धार-, बैराग धारण करके दिगंबर भेष को धारण करता है, और जब उनके लड़के वहाँ तक दिखा करके आते हैं, दीक्षा दीक्षा देख करके आते हैं, तो राज वैभव घर में छोड़ के जाते हैं। लेकिन जब पुनः आता है उनका पुत्र घर में, तो कुछ भी दिखाई नहीं देता है, सब खत्म है। निधियाँ कहाँ चली गई, रत्न कहाँ चले गए, चक्र कहाँ चला गया, ये सब आपको कहीं भी दिखाई नहीं देने वाले हैं। तो छह खंड का राज भी उनका पुण्य था, उनके साथ चला जाता है। लेकिन अगर इसी को हम बाहर के वैभव संपत्ति को अपना ही मानते चले जाते हैं तो वह मानो क्या है, बहिरात्मा होता है। क्या सोचता है, तन उपजत अपनी उपज जान, तन नसत आपको नाशमान। शरीर की उत्पत्ति ही मानो अपना जन्म मानता है और शरीर के नाश को ही अपना नाश मानता है। लेकिन आत्मा तो हमेशा शाश्वत रहती है, आत्मा कभी नष्ट होती नहीं और नई कोई आत्मा उत्पन्न होती नहीं। संसार में जितने भी जीव हैं, चाहे वो निगोद के हो, चाहे संसार के हो, और चाहे सिद्धों के हो, और चाहे चारों गतियों में भ्रमण कर रहे हों, जितने जीव हैं वो उतने ही रहने वाले हैं। एक भी जीव कोई नया उत्पन्न होता नहीं है और एक भी जीव का कभी विनाश होता नहीं है। तो ये खाली हमारी कल्पना है कि शरीर उत्पन्न हुआ, मेरा जन्म हुआ, शरीर का नाश हुआ, मेरा मरण हुआ। ये हमारी कल्पनाएं हैं। जब शरीर उत्पन्न होता है, पुत्र किसी के घर में जन्म लेता है, तो आप सोचिए कितना उत्सव मनाते हैं कि मेरे आज पुत्र उत्पन्न हुआ है। लेकिन कभी आपने ये सोचा कि मेरा तो उत्पन्न हुआ है, लेकिन ये कहीं से मर के भी तो आया होगा। जहाँ से मर के आया है उसको कितना दुख होता होगा, और मेरे यहाँ जब उत्पन्न हुआ है तो आज मैं कितना उत्सव मना रहा हूँ। ये संसार की क्रियाएं हैं। ये संसार में अगर इस प्रकार की क्रियाएं जब तक हमारी चलती रहेगी तब तक हमारा संसार ही रहने वाला है। संसार किसे कहते हैं? संसरती इति संसारा, जो चारों गतियों में भ्रमण करे, जिन परिणामों के द्वारा इस संसार में घूमना पड़े, वे सब बहिरात्मा के परिणाम हैं। उसी के कारण से आज ये संसार के अंदर अनंत अनंत काल तक इस संसार में घूमता रहा और आहारक बनकर के मरण करता रहा। अगर एक बार भी अनहारक बनकर के मरण किया होता तो ये संसार से छूटने का पुरुषार्थ भी कर सकता। आज एक इंद्री को आप देखिए, दो इंद्री को देखिए, तीन इंद्री देखिए, कैसे जीव हैं वो, किस प्रकार इस संसार में घूम रहे हैं। आप उनको न देखो, वो तो उनकी पर्याय हैं। लेकिन कभी हमने ये भी सोचा कि हम भी इसी पर्यायों को धारण करके आज मनुष्य बने हैं। मनुष्य बनने से, जाति कुल उत्पन्न होने से, महाजाति महाकुल, जैन धर्म में उच्च जाति उच्च कुल में जन्म लिया हमने, और यहाँ आकर के अगर मानव शब्द व्यसनी बना रहे तो इससे तो माता पिता स्वयं कहेंगे कि इससे तो नहीं होता तो अच्छा था। और अगर होकर के इस प्रकार की क्रियाओं को करता रहे तो आप सोचिए माता पिता क्या सोचते होंगे। आज हम भगवान महावीर की जय जयकार करते हैं, उनकी परंपरा में हमने जन्म लिया है। अगर उस परंपरा में जन्म लेकर के भगवान के नाम को दूषित करें, भगवान के नाम को नीचा दिखाएं और भगवान के नाम पर हम खोटी क्रियाएं करें, तो उससे क्या होगा? संसार ही बढ़ेगा, पार नहीं हो सकते हो। लेकिन आज हम भगवान के नाम पर क्या बोलते हैं? भगवान का जब नारा लगाते हैं, भगवान का जब हम गान करते हैं, तो क्या बोलते हैं? जियो और जीने दो। हमारे भगवान ने हमें क्या कहा? जियो और जीने दो। और भगवान आदिनाथ ने क्या कहा? ऋषि बनो नहीं कृषि करो। आज भगवान आदिनाथ को याद करो कि भगवान ने हमें क्या कहा? पहले तो जिस जाति कुल में जन्म लिया है उस जाति कुल के अंदर आपको ऋषि बनना होगा, वही आपका कल्याण करेगा और वही जाति का हमें मान होगा, अभिमान होगा और स्वाभिमान रहेगा। और अगर ये नहीं बन सकते हो तो कृषि करो, खेती करो, जीवन यापन करो और उससे हम चिंतन करो कि हमारा शरीर इस क्रियाओं को करता हुआ भी पाप से बहुत दूर रहने का पुरुषार्थ करो।
यह शरीर सीधा नहीं मिलता, बड़ा कठिन काम है इसको पाना भी। यह तन पाए महातप कीजिए। इस शरीर को क्यों प्राप्त किया हमने? तपस्या के लिए। औदारिक शरीर एक ऐसा शरीर है जिससे हम तपस्या कर सकते हैं। वैक्रिक शरीर तो देव नारकियों का होता है, वहाँ तो हर समय असंयम है, कहीं भी संयम की साधना नहीं कर सकता है। जब उन्हें भूख लग जाती है तो चाहे कहीं भी खड़े हो, अमृत झड़ जाता है। और किसी भी प्रकार का वो एक समय के लिए भी, एक मिनट के लिए भी नियम धारण नहीं कर सकते। इसलिए सौधर्म इंद्र भी बार बार झूठता है कि हे भगवान, कब मुझे मानव जीवन प्राप्त हो, मैं अपना तपस्या करके अपने जीवन का कल्याण कर सकूं। सौधर्म इंद्र छह महीने पहले सोचता है, आने वाले सौधर्म इंद्र के लिए मैं यह सिंहासन त्याग कर जाता हूँ। वहाँ भी उसकी त्याग की भावना रहती है, परंतु संयम साधना नहीं कर सकता, क्योंकि वहाँ का नियम है। जहाँ जिस जाति कुल में जन्म लेते हो वहाँ के कुछ नियम होते हैं, उसके अनुसार आपको चलना होता है। आज नरकों में आप बहुत सारी बातें सोचते हो, हे भगवान नरक से निकल करके मैं ये करूँगा वो करूँगा, लेकिन यहाँ आने के बाद आज हमें याद है कि नरक में हमने क्या भोगा। यहाँ आने के बाद तो ये शरीर भौतिक पदार्थों की इतनी इच्छा करता है, इतनी इच्छा करता है कि कितना भी मेरे पास हो जाए चक्रवर्ती की संपत्ति मुझे मिलनी चाहिए। लेकिन चक्रवर्ती तो भैया एक काल में बारह ही होते हैं, चाहे उत्सर्पणी काल हो चाहे अवसर्पणी काल। चक्रवर्ती तेरह नहीं होते, चक्रवर्ती बारह ही होते हैं। और वे चक्रवर्ती बारह होकर के तीर्थंकर के कालों में चले गए, उनमें तो हमारा नंबर आया नहीं। और अगले चौबीसी के चक्रवर्तियों का नाम आ चुका, उनमें भी आपका नाम है नहीं। तो किसकी आस करते हो? कौन चक्रवर्ती बनेगा और कब बनोगे? आज से उसकी आशा लगाकर बैठे हो। लेकिन ये आशा ही संसार के अंदर महादुख का कारण है। आस्था के ऊपर ही मानव इस संसार में महादुखी होता है। मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। नापना बहुत चीज़ होती है, चिंतन बहुत होता है, लेकिन करने के लिए हमारा पुरुषार्थ कितना जागृत कर सकता है, वह हमें अपने आप को पुरुषार्थी करना पड़ेगा और अपने आप को पुरुषार्थी बनना पड़ेगा। इसलिए हम बार बार ये न सोचें कि मेरा जन्म शरीर से होता है और शरीर से ही मेरा मरण होता है, ये नहीं। शरीर तो संसार में प्रत्येक को मिलता है, लेकिन शरीर मिलने के बाद इससे छूटने का पुरुषार्थ करो, ज्ञान धारण करो। ज्ञान से भेद विज्ञान होगा और भेद विज्ञान से ये शरीर हमारा दूर होगा। इसके पहले नहीं हो सकता है। तो बहिरात्मा, बहिर् माने इस शरीर को ही हमने आत्मा मानी है, बाहर को ही हमने आत्मा जाना है। मेरा पुत्र, मेरा बेटा, मेरा भाई, मेरा पुत्र, माँ बाप, ये सब मेरे हैं, लेकिन नहीं, जिस दिन तेरी दो आंखें बंद हो जाएगी तेरा कुछ नहीं है संसार के अंदर। अगर तेरा होता तो तेरे साथ जाता, न तो लेके आया था और न ये तेरे साथ जाने वाले हैं। इसलिए हमें बार बार इस शरीर से सोचना होगा कि हे भगवान, अब ये शरीर कब छूटे और कब हमें मुक्ति की साधना का साधन बने। बोले चंदा प्रभु भगवान की।
आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही Latest Updates के लिए Subscribe कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।